The seven habits of highly effective people एक उपयुक्तता की दृष्टि से सर्वोत्तम व्यक्तियों के सात आदतों की एक महत्वपूर्ण किताब है। पहला अध्याय, स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना, पर केंडी Covey की दृष्टि को प्रस्तुत करता है, जिसमें उन्होंने बताया है कि हमें अपनी जीवन शैली को सकारात्मक रूप से संरचित करने की आवश्यकता है। दूसरा अध्याय, लक्ष्यों को स्पष्ट रूप से देखना है, जिसमें केंडी Covey ने स्पष्ट लक्ष्य तय करने और उन्हें प्राप्त करने के लिए योजना बनाने की महत्वपूर्णता को बताया है। तीसरा अध्याय, पहले कार्रवाई करना, पर केंडी Covey ने उत्कृष्टता की दिशा में आवश्यक बुनियादी कार्रवाई करने के लिए सुझाव दिए हैं। चौथा अध्याय, समझने की कठिनाइयों को सुलझाना में व्यक्ति के अंदरीकृत समस्याओं को सुलझाने के लिए सही समझ बनाए रखने का महत्व बताया गया है। पांचवा अध्याय, आपसी समझ की स्थापना करना, व्यक्ति के समाज में सही रिश्ते बनाए रखने के लिए तकनीकों की चर्चा करता है। छठा अध्याय, Synergize का उपयोग करना में विभिन्न मतों और दृष्टिकोणों को मिलाकर नए और समृद्धिशील नतीजों की प्राप्ति के लिए सहयोग और समर्थन की बात की गई है। सातवां अध्याय, स्वयं को अच्छे से तैयार करना में आत्मसुधार की महत्वपूर्णता और आत्मविकास के लिए आवश्यक सिद्धांतों पर बात की गई है। इस पुस्तक का सार है कि यदि हम इन सात आदतों को अपनाते हैं तो हम अपने जीवन को सकारात्मक रूप से प्रभावी बना सकते हैं। सातवां और अंतिम अध्याय, समाप्ति की शुरुआत में केंडी Covey ने आदतें कैसे बनती हैं और व्यक्ति इन्हें कैसे अपना सकता है, इस पर विचार किया है। उन्होंने बताया है कि यह सात आदतें केवल एक तकनीकी उपाय नहीं हैं, बल्कि ये एक जीवन शैली का हिस्सा होती है जो व्यक्ति को सकारात्मक रूप से प्रभावी बनाती है। केंडी Covey की सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें किताब हमें यह सिखाती है कि सच्ची सफलता और प्रभावी जीवन की ओर पहुंचने के लिए हमें अपनी सोच, आचरण और आदतें सुधारनी होती हैं। इस पुस्तक के माध्यम से हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए सही मार्ग पर चलने, सही समय प्रबंधन करने और सकारात्मक संबंध बनाए रखने के महत्वपूर्ण सिद्धांतों को सीख सकते हैं। इसका पालन करके हम स्वयं को नहीं बल्कि अपने आसपास के लोगों को भी प्रभावित कर सकते हैं, जिससे समृद्धि और संबंधों में मिलनसर हो सकता है। सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें के माध्यम से केंडी Covey ने स्पष्ट किया है कि व्यक्ति की सफलता और सुख शांति का मूल रूप से आधार सबसे पहले व्यक्ति के अंदर होता है। पुस्तक ने यह भी दिखाया है कि हमारी आदतें हमारी चुनौतियों और समस्याओं का सामना कैसे करती हैं और इन्हें कैसे परिवर्तित किया जा सकता है। Covey ने नहीं सिर्फ व्यक्तिगत सफलता के लिए बल्कि व्यापार, परिवार और समाज में भी सकारात्मक परिवर्तन कैसे लाया जा सकता है, यह भी बताया है।
उनकी सात आदतें एक नैतिक और सही दिशा में जीवन जीने के लिए एक बेहतर दृष्टिकोण प्रदान करती हैं, जो समृद्धि और संतुलन को प्रोत्साहित करता है। इस पुस्तक का संक्षेप में हम कह सकते हैं कि सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें हमें यह सिखाती हैं कि सच्ची सफलता और खुशियां सिर्फ उपायों या तकनीकों के सिर्फ संबंध में नहीं हैं, बल्कि ये हमारी आत्मा के साथ मिली-जुली जीवन शैली में होती है। ये पुस्तक एक सार्थक और प्रेरणादायक मार्गदर्शन प्रदान करती है, जो हमें समृद्धि, संतुलन और सफलता की दिशा में मदद कर सकता है। सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें एक ऐसी किताब है जो हमें यह सिखाती है कि सफल और प्रभावी जीवन का आधार स्वतंत्रता और जिम्मेदारी पर होता है। कैंडी Covey ने इस पुस्तक के माध्यम से बताया है कि सफलता का वास्तविक अर्थ यह नहीं होता कि हम अगलों को प्रभावित करें, बल्कि यह है कि हम अपने आत्मविश्वास और उद्दीपन से जीवन को कैसे जीते हैं। कैंडी Covey ने सात आदतों के माध्यम से स्वयं को स्थापित करने का मार्गदर्शन किया है, जो व्यक्ति को सच्ची मूल्यों, लक्ष्यों और सुधार की दिशा में ले जाते हैं। उनकी बातचीत, उदाहरण और कहानियां हमें सिखाती हैं कि कैसे आत्मनियंत्रण, सहयोग और समर्पण से हम अपने लक्ष्यों की प्राप्ति कर सकते हैं। इस पुस्तक का सर्वांगीण संदेश है कि हमारा व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन हमारी आदतों, सोच और विचारशीलता पर कैसे निर्भर करता है। केंडी Covey का यह शिक्षादान हमें यह बताता है कि हमें अपनी जिम्मेदारियों को सही तरीके से संभालने, समय का सही तरीके से प्रबंधन करने और अपने मूल्यों के साथ मेलजोल बनाए रखने के लिए सकारात्मक आदतें बनानी चाहिए। समर्पित और सुधारित जीवन जीने का यह मार्गदर्शन पुस्तक व्यक्ति को एक सफल, संतुलित और प्रभावी जीवन की दिशा में मदद कर सकती है, जिससे न केवल व्यक्ति बल्कि समाज भी सुधरेगा। सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें का समापन करते हुए हम कह सकते हैं कि यह किताब हमें एक नए दृष्टिकोण से जीवन को देखने का आदान प्रदान प्रदान करती है। यह न केवल व्यक्तिगत सफलता की ओर बढ़ने का मार्गदर्शन करती है, बल्कि इससे एक सुसंगत, समर्थ और समृद्धशील समाज की दिशा में भी मदद मिलती है। केंडी Covey की यह रचना एक अद्वितीय दृष्टिकोण प्रदान करती है जो व्यक्ति को उच्चतम प्रदर्शन और समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ने के लिए संगीतबद्ध करती है। इसका आस्थानिक अर्थ है कि सफलता का मूल रूप से सार्थक और सबल जीवन व्यतीत करने में ही है, जिसमें स्वयं को समर्पित करने और सहयोग करने का आदान प्रदान होता है। इस पुस्तक का मूल संदेश है कि हमें अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने, सकारात्मक सोच को बढ़ावा देने और उच्चतम स्तर पर कार्य करने के लिए अपनी आदतें सुधारनी चाहिए। यह एक प्रेरणादायक रूप से लिखी गई है, जो व्यक्ति को सही मार्ग पर चलने, अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए सही दिशा में प्रेरित कर सकती है।
सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें एक ऐसी रोशनी है जो हमें अच्छे और सकारात्मक जीवन की दिशा में मार्गदर्शन करने के लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन प्रदान करती है। इसका अनुसरण करके हम अपने लक्ष्यों की प्राप्ति में सफलता प्राप्त कर सकते हैं और एक पूर्ण और सत्यप्रिय जीवन की दिशा में अग्रसर हो सकते हैं। इस किताब में शामिल किए गए सिद्धांतों का पालन करके हम अपने दिनचर्या में सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं और अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक सजीव मार्ग पर चल सकते हैं। यह आत्मनियंत्रण और उच्चतम प्रदर्शन की दिशा में हमें मार्गदर्शन करती है, जिससे हम अपने पूर्ण पोटेंशियल को बहलाकर समृद्धि और संतुलन की दिशा में बढ़ सकते हैं। सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें हमें यह सिखाती है कि व्यक्ति की सफलता उसकी आदतों, विचारशीलता और संबंधों पर कैसे निर्भर करती है। यह एक ऐसी गहरी अध्ययन है जो व्यक्ति को निरंतर सुधारने और उन्नति करने के लिए प्रेरित करता है। समापन में सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें को पढ़कर हम यह अनुभव करते हैं कि सफल जीवन का रहस्य सिर्फ एक सजीव और सकारात्मक दृष्टिकोण में नहीं है, बल्कि इसमें हमारी आदतें, नैतिकता और उच्चतम मानकों का सख्त पालन शामिल होता है। यह किताब हमें यह बात सिखाती है कि हम अपने जीवन को बेहतरीन बना सकते हैं और अपने आत्मविकास का समर्पण कर सकते हैं, जिससे हम न केवल खुद को बल्कि अपने आसपास के लोगों को भी प्रेरित कर सकते हैं। इस पुस्तक के सिद्धांतों को अपनाकर हम अपने जीवन को स्वयं पर कंट्रोल करने की आदत डाल सकते हैं और अपनी सोच और कृष्ट को सकारात्मक बना सकते हैं। यह एक योजना प्रदान करती है जो हमें अपने लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायक हो सकती है, चाहे वह व्यक्तिगत या पेशेवर क्षेत्र में हो। केंडी Covey के सिद्धांतों में से एक और महत्वपूर्ण तत्व है समर्पण। समर्पण से मतलब है अपने लक्ष्यों के प्रति पूर्ण समर्पण, समर्पित रहना और कार्रवाई में समर्पित रहना। यह हमें यह सिखाता है कि सफलता का मूल रूप से संबंध उस स्तर से होता है जो हम अपने लक्ष्यों के प्रति समर्पित रूप से रहकर प्राप्त कर सकते हैं। इस किताब का उद्दीपन हमें यही बताता है कि हमारी आदतें हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करती हैं और यह हमारे उद्दीपन, सोच और कृष्ट को कैसे दिशा में बदल सकती है। इससे हम अपने आत्मसमर्पण को बढ़ा सकते हैं, जो हमें अपने लक्ष्यों की प्राप्ति की दिशा में सकारात्मक रूप से प्रेरित करता है। सर्वोत्तम व्यक्तियों की सात आदतें एक ऐसी उपयोगी राहगीत है जो हमें सफलता, आत्मसमर्पण और उच्चतम प्रदर्शन की दिशा में मार्गदर्शन करती है। यह हमें यह सिखाती है कि सफल और प्रभावी जीवन का रहस्य हमारी सोच, आदतें और कार्रवाई में छिपा होता है और इन्हें सकारात्मक दिशा में बदलकर हम अपने जीवन को सुधार सकते हैं।